तो सद्गुरू, आप हमें जो बता रही हैं, उनमें से एक या दो ऐसी चीज़े बताईए, जो हम कल कर सकते हैं, जिन से हमारी जागरुकता, धारणा और विचार शीलता बढ़ेगी. ओ, तो आप कुछ घर ले जाना जाते हैं? जी, एक तरह से, पर कुछ ऐसा जो हमेशा बना रहें, ना कि ऐसा जो छूट जाए, क्योंकि हमने आपसे बहुत सी चीज़े सुनी हैं, हमने बहुत कुछ सुना है और मैं सोच रही हूँ कि कल में नया क्या करूंगी? देखिए, 26 अक्षर वाले ABC को सीखने के लिए, कम से कम अगर आपने भारतिये भाषाएं सीखी होती हैं, तो 54 अक्षर होते हैं, सिर्फ 26 अक्षरों को ठीक से लिखने में आपको कितना समय लगा? उन्हें सही करम में लिखना और उन्हें अपनी मर्जी से इस्तिमाल करने में कितना समय लगा? ओ, मैं आज भी सीख रही हूँ, काफी समय लगा कम से कम 3-4 साल, नियूंतब, वाक्य बनाना और उनका मन चाहे तरीके से उप्योग करने के लिए शायद 12-15 साल की शिक्षा लगी होगी, हाँ, तो आपने केवल कुछ शब्द सीखने के लिए इतना कुछ किया? पर अपने अस्तित्व की मौलिक प्रकृती के बारे में कुछ जानने के लिए, जो आपको नए आयाम में ले जा सकता है, आप उसे दो मिनिट में जानना चाहते हैं, इतनी नाइनसाफी क्यों? नहीं, मैं दो मिनिट में सिर्फ शुरू करना चाहती हूँ ठीक है, तो शुरू कैसे करें? बस इतना कीजिए, आज बिस्तर पर जाने से पहले, हर घंटे, खुद को याद दिलाइए, अभी आठ बजने वाले आठ बजे खुद को याद दिलाइए, वाह, मैं अब भी जीवित हूँ नहीं, हसिये मत, आज रात सोने वाले कई लोग कल सुबह नहीं उठेंगे धर्ती पर दस लाग से ज्यादा लोग कल सुबह नहीं उठेंगे कल सुबह, मान लीजे आप जाग गए हाँ, किसे पता है? आप हमेशा सोचते हैं, मैं नहीं मरूँगा, कोई और मरेगा भयंकर बात है कल सुबह अगर आप जाग जाएं, तो पहले जांच लें क्या मैं वास्तव में जाग गया? जिन्दा हूँ? मैं अब भी जिन्दा हूँ, वाह आपको कुछ भी करने की जुरुवत नहीं है, चिल्लाना मत कम से कम एक बड़ी मुस्कान, ठेक है? मैं अब भी जिन्दा हूँ, दस लाग से अधिक लोग आज सुबह नहीं उठे पर यहां मैं जिन्दा हूँ, शांदार है या नहीं? आपके जीवन में सबसे बड़ी बात क्या है? आप अभी जीवित हैं, तो आप कल सुबह जिन्दा रहें, तो बस एक मुस्कान, वाह फिर शायद आपके जीवन में दो, तीन, चार लोग हैं, जो आपके लिए बहुत माहिने रखते हैं, बस उनकी जांच करें, वो और वो और वो और वो जीवित हैं, सब ही जीवित हैं, बहुत अच्छा अगर आज रात दस लाख लोग मारे गए, जो हर रात होता है, तो कम से कम एक करोड लोगों ने किसी ऐसे व्यक्ति को खो दिया, जो उनहें प्रिये हैं, पर उनमें से कोई भी ऐसा नहीं है, जो आपको बहुत प्रिये हैं, शांदार है या नहीं, एक और बड़ी मुस्कु ठीक है, ग्रेट, सुभे आठ बचे, वाह, आठ बच गए, अब भी जिन्दा हूँ, हर एक घंटे, बस ऐसा करें, ठीक है, हर एक घंटे, बस खुद को याद देलाएं, चेक करें, क्रेपिया ऐसे समझें, अगर आप ईश्वर के बारे में सोचते हैं, तो आप ब्रह्म में पढ़ जाएंगे, जब आप अपनी मृत्यू के बारे में सोचते हैं, सिर्फ तभी आप वाकई इस जीवन की प्रकृती जानना चाहेंगे, जब आप जानते हैं कि आप अभी हैं, और कल सुबह आप जा सकते हैं, तब आप जानना चाहेंगे, ये क्या है, ये है क्या, मैं अभी जिन्दा हूँ, पर कल सुबह जा सकता हूँ, इतने सारे लोग जो बिलकुल ठीक हैं, अचानक चले जाते हैं, विश्वास नहीं होता कि वो कहां चले गए, आपने इसके बारे में 10 मिनिट सोचा, और फिर आप बिजी हो गए, आपको SMS भीजना था, मेरे पिता मर अच्छा है, अगर आप नहीं कर सकते हैं, तो कम से कम हर घंटे अपने आपको याद दिलाएं कि आप नश्वर हैं, आप अमर नहीं हैं, आप नश्वर हैं, अगर आप जानते हैं कि आप नश्वर हैं, तो अचानक आप कुछ दिनों में देखेंगे, आपके पास बेकार की बक्वास करने का समय नहीं होगा। आप सिर्फ वही करेंगे जो आपके जीवन के लिए वाकई माइने रखता है। आपके पास किसी के साथ कोई बक्वास करने का समय नहीं है। आपके पास केवल वही चीजें करने का समय होगा जो आप करना चाहते हैं, जो आप वाकई अपने जीवन में करना चाहते हैं, और उसके अलावा कुछ नहीं, और यही आपको करना चाहिए, क्योंकि समय बहुत सीमित है, मैं चाहता हूं कि आप जाने, कि ये एक छोटा जीवन है, अगर आप एक खुश व्यक्ति हैं, तो अगर आप एक इतना लंबा जीवन जीएंगे, आप जानते हैं, तो ये बहुत ही छोटा जीवन है, आपको उसके अलावा कुछ भी नहीं करना चाहिए, जो आपके लिए वाकई माईने रखता है, है ना? हाँ या ना? पर आप इतनी बकवास कर रहे हैं, जिससे आपका कोई लेना देना नहीं है, बस इसलिए कि आपको लगता है कि आप अमर हैं, वरना लोग कह रहे हैं, नहीं नहीं, मैं 80 तक जीवित रहूँगा, शायद 100 तक, तो मैं 70 की उम्र में ये करूँगा, जब मैं 75 साल का हो जब संपत्ती के मुद्दे सुलज जाएंगे, उसके बाद मैं उसे देखकर मुस्कुराऊंगा, ऐसी कोई गैरेंटी नहीं है, क्या यहाँ पर कोई दो दिन के लिए गैरेंटी काड लेकर आया है, नहीं, आप कल सुबह मर सकते हैं, मैं ये नहीं चाहता, मैं आपको लंब अगर आप अपनी मृत्यू के प्रती सचेत हैं, तो जागरुख होना स्वभाविक रूप से होगा, क्यूंकि जीवित रहने का महत्व खिल ओठेगा, आपने सभी प्रकार के शब्दों का उप्योग किया, जो अमेरिकी तट से आये हैं, मांडफुलनेस, जागरुखता, मा आवशकता है, मानसिक रूप से सतार्क रहने से, आप जीवन बहतर तरीके से चला पाएंगे, अगर मैं मानसिक रूप से सतार्क हूँ, तो मैं बहतर ड्राइव कर सकता हूँ, अपना काम बहतर कर सकता हूँ, कुछ और बहतर कर सकता हूँ, ये जीवन चलाना है, पूछा कि आप कैसे जानते हैं कि आप यहां हैं, आपने कुछ सोचा और फिर आपने कहा मैं सचेत हूँ, केवल इसलिए कि आप जागरुख हैं, आप जीवित भी हैं, आपका जीवन जागरुखता है, आपकी जागरुखता ही जीवन है, सवाल केवल यह है कि कितना जागरु मान लीजे कि आपको नरक में रोजगार मिला। मान लीजे आपको लोगों को प्रतारित करने का काम दिया गया, तो आप क्या करेंगे? मार डालेंगे? हलो? नहीं, उन्हें आधा जीवित रखेंगे. अगर आप उन्हें आधा जीवित रखते हैं, तो उसे यातना कहा जाता है. इसलिए अभी इसे आत्मयातना कहा जाएगा. शायद आप कहीं और रोजगार पानी की तैयारी कर रहे हों. क्योंकि दो या तीन साल की उम्र से ही, लोग आपके माता पिता आपसे पूछते हैं, बड़े होकर क्या बनोगे बेटा? मैं एक इनसान के रूप में पैदा हुआ हूँ, मुझे एक इनसान बनने का प्रयास करना चाहिए. देखिए, इस धर्ती पर हर जीवन, चाहे वो एक पक्षी हो, एक कीड़ा हो, कीट, पक्षी, जानवर, पेड़, जो भी हो, वे सभी एक पूर्ण जीवन बनने के लिए प्रयास कर रहे हैं. एक कीड़ा, एक पूर्ण विक्सित कीड़ा बनने की कोशिश कर रहा है, एक पेड, एक पूरा पेड़ बनने की कोशिश कर रहा है, एक इनसान को भी एक पूर्ण मानव बनना होगा. नई नई आप क्या बनेंगे का मतलब है आपको कैसी नौकरी मिलेगी तीन साल की उम्र से ये पागलपन इस वज़े से आया है क्योंकि इस देश की पिछली शताबदी इतनी गरीबी में कुजरी है लोग इतने वंचित रहे हैं उन्हें लगता है कि अगर उनके पास नौकरी नहीं होगी तो वे खाने ही पाएंगे ये गरीबी से भरी चेतना से आता है हमें आगे बढ़ना होगा वो पीड़ी गई अब ही अगर आपके दिमाग की कुछ कोशिकाएं काम कर रही हैं तो आप जीवन चला सकते हैं आपको किसी डिगरी की जुरुत नहीं है अगर आपके दिमाग की कुछ कोशिकाएं काम कर रही हैं तो आप जीवन चला सकते हैं आज ये कोई मुद्दा नहीं है। एक समय ऐसा था, जब ऐसा ही था, अब ऐसा नहीं है। इसे बदलने का समय आ गया है। सवाल ये है कि आप कैसे जीएंगे ना कि आप क्या बनेंगे। आपके जीवन का अनुभव कैसा होगा? क्या ये चरम अनुभव बन जाएगा? या ये सिर्फ एक औसत बक्वास होगा? यही सवाल है। क्यूंकि जब आप इंसानी रूप में आते हैं, तो कुछ भी होता है, वो काफी नहीं होता, कुछ और होने की ज़रूरत होती है। हाँ या ना, शायद आप सोचें कि आप अलग-अलग काम कर रहे हैं। जो आदमी मंदर जाता है, जो बार में जाता है, जो काम पर जाता है, जो दुनिया पर विजय पानी के लिए जाता है। वे सभी बस जीवन का एक बड़ा अनुभव चाहते हैं। जैसे कुछ लोग सोचते हैं कि मंदर में फ्री में मिल जाएगा, इसलिए वे वहाँ जाते हैं। कोई दुनिया को जीतने के लिए जाता है, कोई शौपिंग के लिए जाता है। ऐसा क्या है जो आप पानी की कोशिश कर रहे हैं। ये बस जीवन का एक बड़ा अनुभव पाने की कोशिश है पर अगर आप अपने पास पूरी दुनिया भी इकठी कर लें तब भी कोई फर्क नहीं पड़ेगा आपको बड़ा अनुभव नहीं मिलेगा आपको बड़ा अनुभव तभी मिलेगा जब आपके देखने की शमता बढ़ाई जाए अगर आपकी अनुभव करने की शमता नहीं बढ़ती तो आपके आसपास सब कुछ हो सकता है फिर भी आपका अनुभव वैसा ही रहेगा आधनेक जीवन बस यही है किसी भी दूसरी पीड़ी के पास हमारे जितनी चीज़े नहीं थी आज ज्यादा तर घर गोदाम जैसे दिख रहे हैं क्यूंकि उनकी खरीदारी इतनी है वे ये नहीं जानते कि समान कहां रखा जाये सब कुछ लोगों के उपर गिर रहा है लोगों के लिए जगा नहीं है घर चीजों से भरा है पर क्या इससे खुशी मिली है नहीं आप अपना भीतरी अनुभव बार से तैन नहीं कर सकते हैं इसे भीतर से होना होगा और आपका अनुभव जितना बड़ा है आपका जीवन भी उतना ही बड़ा होगा ना कि उतना जितना सामाजिक रूप से दूसरे लोग सोचते हैं ये सामाजिक रूप से फायदिमन हो सक पर ये जीवन के संदर्भ में काम नहीं करेगा। इसलिए जब हम जागरुखता शब्द कहते हैं, तो हम जीवन के जरूरी हिस्से की बात करते हैं। क्यूंकि आप जागरुख हैं, सिर्फ इसलिए आप जीवित भी हैं। क्या ऐसा नहीं है? अब सवाल ये है, कि कितने जीवित अगर उदाहरन देना हो, तो अभी ये रोशनी मुझे अंधा कर रही है। अब अगर आप वोल्टेज कम करें, तो ऐसा होगा। ये बस उतना ही प्रकाशित करेगा। लेकिन वे चाहते हैं कि बस कुछ रोशनी हो जाए। इसलिए उन्हों होल देखेंगे। जागरुकता ऐसी ही है, आप कुछ इसलिए जानते हैं क्यूंकि आप जागरुक हैं। अगर आप थोड़ा और अधिक जागरुक हो जाते हैं, तो आपको कुछ और पता चल जाएगा। और अधिक जागरुक होंगे, तो कुछ और। ये सभी शब्द जूड़ी हुई हैं क्यूंकि प्रग्णा का अर्थ है, आप सचेत हैं। क्यूंकि आप सचेत हैं, इसलिए आपकी चेतना की तीवरता के आधार पर आप अपने आसपास की हर चीज़ को एक हद तक जान पाते हैं। अब गुरु शब्द का अर्थ है, गू का अर्थ है नहीं है, बस इतना है कि वो थोड़ा और प्रकाश देगा, थोड़े और प्रकाश का मतलब है, इस हॉल में अंधेरा है, और आप केवल पहली दो पंक्तियां देख पा रहे हैं, और आप उन्हें नहीं देख पा रहे हैं, अगर मैंने एक टॉर्च से रोशनी की, तो आपने देखा, ओ, इतने लोग हैं, ये एक पूरी दुनिया है, पर मैंने टॉर्च बंद कर दी, तो वहां कुछ है, अब मुझे देखना है, मुझे क्या करना होगा, मुझे अपनी खुद की एक टॉर्च चाहिए, ठीक है, यही काम है, मैं जिस घर में रह रहा हूँ, वहां के ब अब हर चीज जैसी है, उसे वैसे ही देखने की बात करें, तो क्यूंकि अगर मुझे यहां से गुजरना हो, तो बहुत सारे लोग हैं, विश्वास से भरपूर, आप भगवान में विश्वास करते हैं, ठीक है, मुझे पता है कि कॉपरेट जगत में लोगों ने इसे मैं खुद पर विश्वास करता हूं बना लिया है, दोनों गलत हैं, वे अलग-लग तरह का असर डालते हैं, देखिए विश्वास का मतलब क्या है, मूल रूप से विश्वास का आर्थ है कि आप जो नहीं जानते उसे लेकर मैं नहीं जानता कहने के लिए तयार नहीं है, जो आ कि बिना आत्मविश्वास एक खत्रा है, अभी मान लीजे मैं लोगों को नहीं देख सकता, मेरी नजर साफ नहीं है, पर मुझे बहुत विश्वास है, मैं लोगों की बीच से गुजरने वाला हूं, आप जानते हैं कि मैं क्या करूँगा, मैं हर किसी पर कदम रखूँगा तो मैं पूछूँगा, क्रिपया कोई मुझे रास्ता दिखा सकता है? पर आप, मेरे पास कोई स्पष्टता नहीं है, पर मुझे विश्वास है, ये एक विनाशकारी प्रक्रिया है, इसलिए ईश्वर पर विश्वास करना, खुद पर विश्वास करना, या किसी भी चीज पर विश्वास करना, ये एक जूटी बात है, आप खुद से जूट पोल रहे हैं, ऐसी चीज के बारे में जिसे आप जानते नहीं, समस्या क्या है? जो मुझे पता है, पता है, जो मुझे नहीं पता, नहीं पता, इसमें क्या परिशानी? अगर इतनी ये मानदारी आपके जीवन में आ जाती है, बस ये समझ लीजिए, मैं जो जानता हूँ, वो जानता हूँ, जो मैं नहीं जानता, नहीं जानता, मैं किसी चीज़ पर विश्वास नहीं करता, ना ही किसी चीज़ पर अविश्वास करता हूँ, मैं हर चीज़ को देखने के लिए तयार हूँ, आप खुद को याद दिलाएं कि आप नश्वर हैं और एक मुस्कुराहट के साथ खुशी मनाएं कि आप अब भी जीवित हैं। आप देखेंगे कि आपके साथ चमतकार होगी। अरे रुको रुको, आठ बज गए हैं। नई, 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 हमारे पास और समय हैं, और समय हैं मैं ये। नई, नई, मैं वो नहीं कह रहा हूँ, आठ बज गए हैं, अब आप भी जीवित हैं, वाँ। हम सभी जीवित हैं। और मिलकर जश्न मना रहे हैं।